दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में उत्तर प्रदेश स्पेशल के अंतर्गत आप पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। दोस्तों ये प्रश्न परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और इसमें केवल उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित हैं। दोस्तों ये वीडियो विशेष रूप से यूपीपीसीएस, RO यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी यानी BEO तथा उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा द्वारा आयोजित परीक्षाओं के साथ साथ यूपीटीईटी आदि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो यूपी स्पेशल उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। देखते हैं दोस्तों, खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किस श्रेणी में आता है। तो दोस्तों खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश निम्न मध्यम श्रेणी वाला राज्य है और यहाँ पर भारत के कुल खनिज उत्पादन का केवल दो प्रतिशत खनिज उत्पादन होता है। तो खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश अत्यंत ही निम्न मध्यम श्रेणी वाला राज्य है। अगला है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? महत्वपूर्ण है, उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम। उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर, वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति कब घोषित की गई थी? तो उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में घोषित की गई थी, जिसमें खनिज विकास को उद्योग का दर्जा प्रदान किया गया था। उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में घोषित की गई थी और इसमें मुख्य रूप से जो खनिज विकास है उसको उद्योग का दर्जा प्रदान किया गया था। बलुआ पत्थर, चूना पत्थर के भंडार व उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर के भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में द्वितीय स्थान है। इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कोयला भंडार की दृष्टि से प्रदेश का आठवां स्थान है। प्रदेश में कोयला किन जिलों में पाया जाता है? तो कोयला भंडार की दृष्टि से प्रदेश समृद्ध नहीं है। वैसे खनिज उत्पादन में भी प्रदेश पूरी तरह से बहुत ही समृद्ध नहीं है। अनेक प्रकार के यहाँ खनिज तो पाए जाते हैं, लेकिन बहुमूल्य खनिज बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। कोयला भंडार की दृष्टि से प्रदेश आठवें स्थान पे है और प्रदेश में सिंगरौली सोनभद्र में कोयला पाया जाता है। सिंगरौली सोनभद्र में एक जगह है, वहाँ पर कोयला पाया जाता है दोस्तों।
अगला है सिलिका सैंड। सिलिका सैंड जिसे कांच बालू भी कहा जाता है, इस सिलिका सैंड से कांच का निर्माण किया जाता है। तो सिलिका सैंड या कांच बालू उत्पादन में देश में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो सिलिका सैंड और कांच बालू उत्पादन में देश में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है दोस्तों। सिलिका सैंड के उत्पादन में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पर है। तो महत्वपूर्ण है, सिलिका सैंड या कांच बालू उत्पादन में देश में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, जबकि पहला स्थान आंध्र प्रदेश का है। सिलिका सैंड कहाँ पाया जाता है? तो प्रदेश में मुख्य रूप से सिलिका सैंड जो है वो प्रयागराज, बांदा, चित्रकूट, चंदौली और झांसी में निकाला जाता है। तो सिलिका सैंड का उत्पादन मुख्य रूप से प्रयागराज, बांदा, चित्रकूट, चंदौली और झांसी से होता है। अगला प्रश्न है, सिलिका सैंड मुख्यतः प्रदेश की किन नदियों से प्राप्त होता है? तो मुख्य रूप से जो सिलिका सैंड है ये दोस्तों प्रदेश में जो गंगा और यमुना नदियां हैं यहाँ से सिलिका सैंड प्राप्त किया जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज और उनके उत्पादन क्षेत्र कौन से हैं। ये प्रश्न या तो सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं या ऑप्शन में मिलान करने के लिए भी दे दिए जाते हैं। तो दोस्तों पहला देखते हैं चूना पत्थर। चूना पत्थर मिर्जापुर और सोनभद्र के कजरहाट क्षेत्र में पाया जाता है। तो चूना पत्थर मिर्जापुर और सोनभद्र के कजरहाट क्षेत्र में। बाक्साइट, बाक्साइट दोस्तों एल्यूमिनियम का अयस्क है, इससे एल्यूमिनियम निकाला जाता है। तो बाक्साइट प्रदेश में बांदा और चंदौली जिले में मिलता है। ये जो बाक्साइट मिलता है इसको हिंडाल्को रेणुकूट में स्थित है aluminium factory, Hindalco Hindustan aluminium. तो ये रेणुकूट सोनभद्र में स्थित है, यहाँ पर ही इस बाक्साइट से एल्यूमिनियम का निष्कासन किया जाता है। तो बाक्साइट प्रदेश में बांदा और चंदौली जिले में मिलता है। हिंडाल्को रेणुकूट में यहाँ से इस अयस्क से एल्यूमिनियम का निर्माण होता है। दोस्तों डोलामाइट एक खनिज है, डोलोमाइट। डोलोमाइट मिर्जापुर, सोनभद्र और बांदा जिलों से प्राप्त होता है। हीरा, हीरा बांदा और मिर्जापुर में, हीरा बांदा और मिर्जापुर में इससे प्राप्त होता है। दोस्तों ग्रेफाइट जो खनिज है वो उसका उत्पादन क्षेत्र क्या है? तो ग्रेफाइट प्रदेश में हमीरपुर और चुनार जो कि मिर्जापुर में है। तो ग्रेफाइट का उत्पादन हमीरपुर और मिर्जापुर के चुनार क्षेत्र से किया जाता है। दोस्तों यूरेनियम, यूरेनियम एक रेडियो सक्रिय धातु है। यूरेनियम प्रदेश में कहाँ पाया जाता है? तो ललितपुर जिले में यूरेनियम पाया जाता है।
जिप्सम का उत्पादन देखते हैं। जिप्सम का उत्पादन झांसी और हमीरपुर जिलों से होता है। तो जिप्सम उत्पादन झांसी और हमीरपुर। प्रदेश में तांबा उत्पादन दोस्तों, तांबा ललितपुर के सोनाराई क्षेत्र से इसका उत्पादन किया जाता है। महत्वपूर्ण है, तांबा उत्पादन प्रदेश में ललितपुर के सोनराई क्षेत्र से होता है। सैंडस्टोन, सैंडस्टोन दोस्तों मिर्जापुर और सोनभद्र से प्राप्त होता है। फायर क्ले, फायर क्ले का उत्पादन मिर्जापुर जिले में होता है। तो ये प्रश्न जो उत्पादन या खनिज जो हैं और उनके उत्पादन क्षेत्र, ये या तो सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कि तांबा प्रदेश में किस जिले से प्राप्त होता है या तांबे का उत्पादन कहाँ होता है। इसके अलावा फायर क्ले का उत्पादन किया कहाँ किया जाता है, ये प्रश्न या तो सीधे सीधे पूछ लेते हैं या चार ऑप्शन दे देते हैं आपको और आगे उत्पादन क्षेत्रों के नाम उसको मिलाने के लिए दिया जाता है। तो आप इनको तैयार कर लीजिएगा। इसमें महत्वपूर्ण है, कई बार जो पूछा है वो यूरेनियम पूछा है दोस्तों, तो यूरेनियम आप याद कर लीजिएगा, यूरेनियम ललितपुर क्षेत्र से। इसके अलावा सैंडस्टोन सोनभद्र और मिर्जापुर क्षेत्र से। फायर क्ले भी एक दो बार पूछा है, ये मिर्जापुर से मिलता है। और बॉक्साइट जो है बांदा और चंदौली से प्राप्त होता है दोस्तों। दोस्तों एक प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की नई ऊर्जा नीति कब घोषित की गई थी? तो प्रदेश की नई ऊर्जा नीति या एनर्जी पॉलिसी जो है प्रदेश की, वो वर्ष 2003 में घोषित की गई। अगला प्रश्न है, राज्य के कुल विद्युत उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो राज्य के कुल विद्युत उत्पादन में सर्वाधिक योगदान थर्मल इलेक्ट्रिक की इलेक्ट्रिसिटी यानी तापीय विद्युत का है। अगला है, राज्य की सबसे पुरानी तापीय परियोजना कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी तापीय विद्युत परियोजना हरदुआगंज, जो कि अलीगढ़ में है, हरदुआगंज तापीय विद्युत परियोजना 1942 में इसकी स्थापना हुई थी और 1968 में रूस के सहयोग से इसका पुनर्निर्माण किया गया था। तो सबसे पुरानी तापीय विद्युत परियोजना हरदुआगंज तापीय विद्युत परियोजना अलीगढ़ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना रिहंद जल विद्युत परियोजना, जो कि सोनभद्र जिले में पीपरी नामक स्थान पर है, ये राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, परीक्षा ताप विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो परीक्षा ताप विद्युत परियोजना झांसी में स्थित है। अनपरा, अनपरा ताप विद्युत परियोजना झांसी में है और पनकी विस्तार ताप विद्युत परियोजना कानपुर में स्थित है। तो परीक्षा ताप विद्युत परियोजना झांसी के निकट परीक्षा में है, सोनभद्र में अनपरा ताप विद्युत परियोजना और पनकी विस्तार ताप विद्युत परियोजना कानपुर में स्थित है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, राज्य में स्थापित एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राज्य में स्थापित एकमात्र atomic energy centre Narora Bulandshahr में स्थित है। ये भारी जल आधारित परमाणु संयंत्र है।
जहां जिसकी जो पहली इकाई उन्नीस सौ इक्यानवे में और दूसरी इकाई उन्नीस सौ बानवे में चालू हुई और यहाँ पे दो अन्य इकाइयों का भी निर्माण किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में एनटीपीसी के गैस आधारित संयंत्र कौन-कौन से हैं? तो तीन संयंत्र हैं एनटीपीसी के जो गैस आधारित हैं, औरैया, आंवला और दादरी। अन्य जो संयंत्र हैं वो कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्र हैं। तो प्रदेश में एनटीपीसी द्वारा संचालित गैस आधारित संयंत्र तीन हैं, औरैया, आंवला और दादरी। अगला प्रश्न है, माता टीला जल विद्युत परियोजना कहाँ पे है? तो माता टीला जल विद्युत परियोजना बेतवा नदी पर झांसी में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थापित हैं? ऊपरी गंगा नहर। ऊपरी गंगा नहर में सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र स्थापित हैं। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में नवीकरणीय ऊर्जा के महत्व के दृष्टिगत रखते हुए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान नेडा यानी यूपी नेडा उत्तर प्रदेश वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ तिरासी में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप इसको अलग से नोट कर लीजिएगा दोस्तों। यूपी नेडा अर्थात उत्तर प्रदेश वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। अब आइए देखते हैं निजी क्षेत्र की प्रमुख विद्युत इकाइयां। तो रोजा ताप विद्युत परियोजना दोस्तों ये शाहजहांपुर में स्थित है, रिलायंस ग्रुप की है। बारा संगम ताप विद्युत परियोजना बारा प्रयागराज में स्थित है, जो कि जेपी समूह की है। इसके अलावा ललितपुर ताप विद्युत परियोजना ललितपुर में है, ये बजाज ग्रुप द्वारा संचालित है। निजी क्षेत्र की और भी कुछ विद्युत इकाइयां हैं, लेकिन रोजा, बारा, ललितपुर ये महत्वपूर्ण विद्युत इकाइयां हैं और यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्र सरकार के सहयोग से प्रदेश में सोलर सिटी के रूप में विकसित किए जाने वाले जिले कौन-कौन से हैं? तो केंद्र सरकार के सहयोग से उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाना है। इसमें जो प्रमुख जिले शामिल किए गए हैं वो आगरा, मुरादाबाद और प्रयागराज हैं। सोलर सिटी के रूप में प्रदेश के तीन जिले चिन्हित किए गए हैं, जहां पर केंद्र सरकार के सहयोग से सोलर पार्क या सोलर उपयोग की वस्तुओं का निर्माण किया जाएगा और सौर ऊर्जा के यहाँ पर अधिकाधिक दोहन करने की संभावना है। तो आगरा, मुरादाबाद और प्रयागराज ये तीन जिले हैं जो कि सोलर सिटी के रूप में स्थापित किए जाने हैं। एक प्रश्न है, शीतला जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये झांसी में स्थित है, शीतला जल विद्युत परियोजना। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, वह गांव जिसका अपना सोलर पावर प्लांट है। तो ये उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में रामपुरा गांव है, जहां पर इसका अपना निजी सोलर पावर प्लांट है, आठ दशमलव सात किलोवाट का है। ये नॉर्वे के सहयोग से स्थापित किया गया है। तो रामपुरा झांसी का एक गांव है जहां पर अपना निजी सोलर पावर प्लांट है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ओबरा जल विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ओबरा जल विद्युत केंद्र रिहंद नदी पर ओबरा नामक स्थान में स्थित है, ये सोनभद्र में है। तो ओबरा जल विद्युत केंद्र रिहंद नदी पर है। कंफ्यूज मत होइएगा, जो रिहंद बांध परियोजना है वो या रिहंद जल विद्युत परियोजना वो भी रिहंद नदी पर ही स्थित है, लेकिन वो पीपरी नामक स्थान पे है और ये ओबरा में है, ओबरा जल विद्युत केंद्र ओबरा सोनभद्र में स्थित है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज एवं ऊर्जा संसाधन से संबंधित जो परीक्षाओं के दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण और अति संभावित प्रश्न हैं। वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब अवश्य करें।